देखिए After Effects में अभी तक आपने जाना एनिमेशंस के बारे में कि आप इजी ईज क्या होता है, easy ease in क्या होता है, easy ease out क्या होता है, ठीक है। ये जो चीज़ें थी, इजी ईज वगैरह था, आपका, आपने ये ध्यान दिया कि आपकी स्पीड कंट्रोल कर रहे थे आप, आपका डिस्टेंस सेम था, आपका टाइम सेम था, बस ये था कि आप बोल रहे हो कि भैया आप स्टार्टिंग में तेज़ भागो, अगर आप स्टार्टिंग में तेज़ भाग रहे हो और समय उतना ही है और डिस्टेंस भी आपको उतना ही ट्रैवल करना है, तो बाद में आपको स्लो होना पड़ेगा, और स्टार्टिंग में अगर आप स्लो चल रहे हो एंड में आपको फास्ट होना पड़ेगा। तो मतलब टाइम और डिस्टेंस कांस्टेंट था। पर मुझे स्पीड कंट्रोलिंग में मेरे पास एक लिमिटेशन थी कि मैं easy ease in और easy ease out कर पा रहा था। और ज़्यादा स्पीड कंट्रोलिंग करनी हो तो After Effects के अंदर एक ऑप्शन और है Graph editor का। Graph editor, graph editor से आप बहुत, बहुत ईजिली, बहुत ईजिली आप स्पीड, स्पीड को मैनिपुलेट कर सकते हो। आ, सिर्फ की फ्रेमिंग, मतलब की फ्रेम इंटरपोलेशन में आप उसको फिर भी एक लिमिटेशन था कि आप सिर्फ दो तीन तरीके से ही कर सकते थे कि आप easy in, easy ease in कर दो, easy ease out कर दो। Graph editor के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस हैं, मतलब बहुत पॉसिबिलिटीज़ हैं, आप कितना ज़्यादा फास्ट कर रहे हो, कितना ज़्यादा स्लो कर रहे हो, वो दिखाता हूँ वो है क्या। चलिए बताता हूँ। तो देखिए एक सिंपल सा मैंने एक ग्रीन कलर का एक सर्कल लिया हुआ है और मैंने इसकी पोजीशन प्रॉपर्टी ये खोली हुई है। मान लीजिए मैंने पोजीशन पे की फ्रेम लगाया एक सेकंड के ऊपर और मैं गया तीन सेकंड पे, मैंने एक की फ्रेम और लगाया यहाँ पर, ठीक है, ये यहाँ पहुँच गई। अभी देखिए ये कुछ ऐसा दिख रहा है, क्यों? क्योंकि मैंने Graph editor ऑन कर रखा है। ये जो, ये जो आइकन है ना, ये Graph editor का आइकन है। एक्चुअली आपकी, आपकी जो, जो आपको टाइमलाइन दिखती है वो ऐसी दिखती है, पर आप जब आप इस आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे तो मुझे दिखता है ये Graph editor, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर हूँ तो मेरी सिंपल सी एक एनिमेशन है ये, ओके, ठीक है। अभी मैंने Graph editor पे क्लिक किया तो मुझे Graph editor यहाँ पे शो कर रहा है, पर यहाँ पे मुझे की फ्रेम वगैरह भी शो नहीं कर रहे हैं। क्यों बताता हूँ रीज़न क्या है। पहले मैं आपको ये चीज़ अच्छे से डिफाइन कर देता हूँ, फिर मैं आपको ये चीज़ बताऊँगा कि है क्या। अब देखिए ये जो, ये जो आई वाला आइकन है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको ये तीन ऑप्शन मिलते हैं। शो सेलेक्टेड प्रॉपर्टीज़, मतलब Graph editor के अंदर जो आपने प्रॉपर्टी सेलेक्ट कर रखी है उसको शो करो। मैंने जैसी पोजीशन सेलेक्ट किया ग्रीन का, देखिए मुझे यहाँ पे Graph editor पे वैल्यूज़ मिली हैं। शो एनिमेटेड प्रॉपर्टीज़, इसको क्लिक करेंगे तो जितनी भी एनिमेटेड प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे अभी तो मैंने सिर्फ पोजीशन के ऊपर एनिमेशन लगाया तो सिर्फ पोजीशन की दिखा रहा है, पर अगर मैंने इस, इसके ऊपर, आ, मैंने मान लीजिए स्केल भी लिया, स्केल के ऊपर भी एनिमेशन लगाया तो देखिए ये मुझे जैसे ही मैं ग्रीन को सेलेक्ट करूँगा तो जितनी भी एनिमेशन एनिमेटेड प्रॉपर्टीज़ हैं, पोजीशन और स्केल दोनों दिखा रहा है। ये रेड वाला स्केल का है और ये वाला पोजीशन का है, रेड और ग्रीन स्केल का है, ये वाला पोजीशन का है। तो मैं इसको हटा देता हूँ पहले, ठीक है।
इच्छा है आप कैसे सेट करना चाहते हो, शो Graph editor सेट, ये आप कैसे शो करना चाहते हो वो चीज़ है। आ, इस पर रखिए, इस पर रहने दीजिए। जो एनिमेशन प्रॉपर्टीज़ है सेलेक्टेड हो उसी का शो करेगा, क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है कभी कभी अगर आपने एनिमेशन पोजीशन स्केल ओपेसिटी सब पे लगा रखी है और आपने ये सेलेक्ट कर रखा है तो Graph editor में बहुत ज़्यादा होच पोच हो जाती है, समझ नहीं आता है वो। ठीक है, ये तो हुआ वो देखने का, क्या आपको देखना है। ये चीज़ है ऑटो सेलेक्ट ग्राफ टाइप, मतलब ऑटो सेलेक्ट ग्राफ टाइप का मतलब है अगर आपने ये सेलेक्ट करा हुआ है तो आफ्टर इफेक्ट बेस्ट सूटेड कौन सा ग्राफ आपको दिखाए उस प्रॉपर्टी के लिए, वो खुद से चूज करता है। अब कौन सा ग्राफ का मतलब आपके पास दो ग्राफ होते हैं, एक तो होता है आपके पास Speed Graph, ये रहा, एक होता है आपके पास Value Graph. इनको हम लोग समझेंगे अभी, पहले ऑटो सेलेक्ट ही करके रखिए, ज़्यादा इसके अंदर डीप में अभी फ़िलहाल नहीं जाता हूँ, पर मैं इसके बारे में बताऊंगा आपको। Speed Graph, Value Graph, ठीक है, ये मैंने ऑटो सेलेक्ट ग्राफ टाइप करा हुआ कि आप अब खुद से चूज़ करके बताओ मुझे प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंगली। देखिए अगर मैंने पोजीशन चूज़ किया तो उसने मुझे जो ग्राफ्स चूज़ करके दिया ना, जो सेलेक्ट करके दिया है वो दिया है इसने मुझे शो सेलेक्टेड प्रॉपर्टी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो उसने मुझे ग्राफ सेलेक्ट करके दिया है वो दिया है मुझे पोजीशन, पोजीशन का ग्राफ, पर कौन सा Speed Graph, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो मुझे वैल्यू दिख रही है वो दिख रही है 500 पिक्सल पर सेकंड, एक सेकंड के अंदर आपको 500 पिक्सल मूव करना है। तो ये मुझे स्पीड का दिया है, स्पीड की जो यूनिट होती है वो यही होती है ना, डिस्टेंस पर सेकंड या डिस्टेंस पर आर ऐसे। और अगर मैं इसको वैल्यू ग्राफ कर दूं, देखिए वो पूरी वैल्यू चेंज हो गई यहाँ पर, और जो पोजीशन की आप वैल्यूज़ आ रही हैं, ये, ये वाली जो रेड वाली है ये पोजीशन एक्स और ये वाली पोजीशन वाई, ठीक है। ये वैल्यू ग्राफ है, आप वैल्यू के अकॉर्डिंगली भी आप इनको चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब देखिए इसमें आता है show graph tool tips. Show graph tool tips का मतलब होता है कि देखिए अभी मुझे यहाँ पे मैं कर्सर लेके आ रहा हूँ, मुझे कुछ वैल्यू शो नहीं कर रहा है, पर अगर इसको मैं ऑन कर देता हूँ तो छोटा सा देखिए एक पार्ट होता है जो वैल्यू मुझे कंटिन्यूसली दिखाता रहता है। ये देखिए, देख रहे हैं इसके मेरे कर्सर के साथ साथ मूव कर रहा है। तो वो होता है ये expression tool bar edit editor आपको चाहिए, एक्सप्रेशन हम लोग After Effects के अंदर लिख सकते हैं, अगर वो चाहिए तो आपको वो यहाँ एक्सप्रेशन एडिटर भी मिल जाएगा, उसको हटाओ अभी तो नहीं चाहिए। और ये आता है अलाउ key frames Between frames. देखिए इसके अंदर, इस जो हमारा टाइमलाइन था इसके अंदर आप की फ्रेम्स के बीच में देखिए यहाँ पर या यहाँ पर, मैं यहीं पे की फ्रेम्स लगा सकता हूँ, या तो इस फ्रेम पे की फ्रेम लगा सकता हूँ या इस फ्रेम पे की फ्रेम लगा सकता हूँ, देख रहे हैं। पर Graph editor के अंदर आप फ्रेम्स के बीच में भी आप की फ्रेम्स लगा सकते हो। पहले मैं इसका ग्राफ टाइप Speed Graph कर दूं, आप ना इनके बीच में भी आप की फ्रेम्स लगा सकते हो। कैसे, अब देखिए देखना, आ, मैं यहाँ आया, और मैंने यहाँ से कर दिया allow key frame between frames. अब देखिए यहाँ पे आप की फ्रेम लगाएंगे कैसे, क्योंकि आप या तो यहाँ आ रहे हो या फिर यहाँ आ रहे हो, है ना। मैं तो या तो इस फ्रेम पे आ पा रहा हूँ या इस फ्रेम पे आ पा रहा हूँ, मैं बीच में तो की फ्रेम लगा नहीं पा रहा। मुझे क्या करना है, मुझे कंट्रोल दबाना है और ये देखिए कंट्रोल दबाया जैसे ही मैंने, तो देखिए जैसे मैं इस कर्सर को ग्राफ के ऊपर लेकर आया हूँ तो वो पेन टूल में चेंज हो गया। और देखिए मैं अभी इसके दोनों, ये दो, दो की फ्रेम थे ना, ये देखिए पहला की फ्रेम दूसरा की फ्रेम, मतलब दो की फ्रेम है ये, दो की फ्रेम के बीच में भी मैं की फ्रेम लगा पा रहा हूँ। ये कभी-कभी यूज़ आएगा, ऐसा नहीं है कि ये नहीं आएगा, पर हाँ आएगा, पर आपको पता होना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। ये स्नैपिंग है, अगर आपको इसमें Speed Graph, इसको मैं पहले की फ्रेम्स को डिलीट कर देता हूँ, इन दो की फ्रेम्स को पकड़ा मैंने डिलीट कर दिया। अब देखिए ये जो की फ्रेम था ना, ये वाला की फ्रेम, ये यही की फ्रेम है यहाँ पर जो लगा हुआ है, देखिए ना ये वाला की फ्रेम। अगर मैं इसको यहाँ मूव करता हूँ तो वो देखिए वो अंदर भी मूव हो गया है, और मैं इसको यहाँ मूव करता हूँ तो वो इधर मूव हो गया है। और देखिए इसका ग्राफ भी चेंज हो गया एक्चुअली, मुझे वो आपको शो नहीं करना था पर अभी दिख गया, ठीक है। अब ये लीनियर ही है, ठीक है। अभी आपको समझ में आ गया कि ये की फ्रेम्स एक्चुअली यही होते हैं जो यहाँ पे शो कर रहे हैं, बस उसका हमको जो ग्राफिकल व्यू दिखता है यहाँ पर। आ, ये स्नैपिंग है, स्नैपिंग इसमें भी आपको काम आती है, जब आप की फ्रेम्स मूव करेंगे यहाँ पे तो स्नैप हो जाना चाहिए, आपको ऑफ करना है ऑन रखने की चीज़ है, आपका पे डिपेंड करता है। और ये आया आपका Auto Zoom Graph editor, मतलब अगर आपने इसकी वैल्यू को मान लीजिए आपने इसको पकड़ के ऊपर ले गए बहुत ज़्यादा, तो देखिए अब मैं यहाँ पर रुक जाता हूँ तो मेरा Graph editor तो कट गया ना पूरा, मैं कितना ऊपर ले गया, पर जैसे मैं इसको छोड़ूंगा और मेरा ये फीचर इनेबल है तो देखिए वो जो मेरा जो Graph editor है उसको समराइज करके पूरा का पूरा टाइमलाइन के ऊपर ही लेकर आ जाता है, मतलब auto zoom, zoom in zoom out कर देगा। मैं इसको नीचे लेकर आऊँगा, मैं यहाँ पे लेके आऊँगा तो देखिए 2500 पिक्सल तक आ गया, पर ऊपर लेके चला जाऊँगा, मतलब ऑटो स्केलिंग वो उस Graph editor की भी होती है। देखिए कहाँ पहुँच गया, 30,000 के आसपास पहुँच गया। बहुत बेनिफिशियल होता है, इसको ऑन करके रखिएगा, ये तो बहुत बेनिफिशियल होता है क्योंकि आप इसमें चेंजेस करेंगे तो आपका जो, जो टाइम, टाइमलाइन के ऊपर जो Graph editor है ये अपने आप ऑटो स्केल हो जाना चाहिए। अब देखिए ये है फिट सिलेक्शन टू व्यू। अगर ये जो सिलेक्शन है मेरा, मैंने इन दोनों को सेलेक्ट किया है और मैं इसको जैसे करूँगा ना तो जितना भी टाइमलाइन के ऊपर व्यू है Graph editor का वो पूरा का पूरा फिट कर देगा। ये ज़्यादा यूज़ नहीं आता है मेरे, इसको आप छोड़ो। देखिए इसने एक्चुअली क्या एनलार्ज कर दिया, उसको इतना एनलार्ज किया कि आपका पूरा का पूरा दोनों की फ्रेम्स पूरे टाइमलाइन के ऊपर फिट हो जाएं।
आ, इतना ठीक है। Fit all graph to view ये है, और ये है आपका सेपरेट डायमेंशन, मतलब पी के अंदर एक्चुअली आप एक्स और वाई की अलग अलग सेपरेट डायमेंशन आप देख सकते हो। पर देखिए मैं यहाँ पे गया और मैंने इसकी ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टीज़ खोली तो देखिए एंकर पॉइंट सेलेक्ट करता हूँ तो सेपरेट डायमेंशन का ऑप्शन नहीं आता है, पोजीशन सेलेक्ट करता हूँ तो सेपरेट डायमेंशन का ऑप्शन आता है। एक्स और वाई को आप सेपरेटली आप देख सकते हो, ठीक है। मैंने करा सेपरेट डायमेंशन, देखिए एक्स और वाई की अलग अलग वैल्यूज़ दिखा रहा है। रेड वाली जो है मेरी वो एक्स है, वाई की वैल्यू वाई है, ठीक है। और अगर मैं स्केल चूज़ करता हूँ तो सेपरेट डायमेंशन नहीं आता है, रोटेशन चूज़ करता हूँ तो सेपरेट डायमेंशन नहीं आता है, ओपेसिटी चूज़ करता हूँ तो भी नहीं आता। मतलब सेपरेट डायमेंशन आप यहाँ पे, यहाँ से आप सेपरेट डायमेंशन कर सकते हो। पर मैं इसको यहाँ से बंद कर दूँ, आप चाहो तो यहाँ पे राइट क्लिक करो, यहाँ पे भी सेपरेट डायमेंशन आप कर सकते हो नॉर्मली भी। देखिए ये रहा, मैंने Graph editor बंद कर दिया, नॉर्मली यहाँ पे सेपरेट डायमेंशन आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैंने फ़िलहाल इसको किया, आ गया बंद। मैं गया Graph editor के अंदर वापस। अभी देखिए मैंने कोई भी की फ्रेम सेलेक्ट किया हुआ नहीं, तो देखिए मेरे सारे ऑप्शन डिसेबल्ड हैं। अगर मैं कोई भी की फ्रेम को सेलेक्ट करता हूँ तब मेरे ये ऑप्शंस इनेबल होते हैं। ये क्या है, उस जो भी सिलेक्टेड की फ्रेम है उसकी प्रॉपर्टीज़ को एडिट करना। एडिट करने में आप यहाँ डायरेक्ट वैल्यू चेंज कर सकते हो, एडिट वैल्यूज़। देखिए आप लेबल लगा सकते हो किसी भी की फ्रेम के ऊपर, यहाँ पे भी नहीं, ऐसा नहीं कि यहीं पर आप ये बाहर जाओगे आपको यहाँ भी लेबल मिलता है। अगर आपके कुछ पर्टिकुलर की फ्रेम्स हैं, कुछ पर्टिकुलर की फ्रेम्स हैं जिनको आप, आप कलर से डिनोट करना चाहते हो तो आप यहाँ से कलर से डिनोट कर सकते हो कुछ फ्रेम्स को। आ, ये काम आएगा एक्चुअली, ये काम आता है। कभी आप कभी कभी आप एनिमेशन के अंदर बहुत सारे की फ्रेम्स लगा देते हैं और कुछ चुनिंदा की फ्रेम्स होते हैं जो आपको डिनोट कर रहे होते हैं हाइट को या फिर बॉटम लोअर पार्ट को, मतलब आपको समझ में आ जाएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि कुछ की फ्रेम्स को आपको मार्क करके रखना पड़ता है, तो ये उसमें काम आ जाएगा। देखिए और इसमें ये सिलेक्शन के लिए दिया हुआ है, जो इक्वल की फ्रेम्स उनको सेलेक्ट कर लो, सेलेक्ट प्रीवियस की फ्रेम को सेलेक्ट कर लो, जितने भी इस सेलेक्टेड की फ्रेम है उससे पिछले की फ्रेम्स उनको सेलेक्ट कर लो। की फ्रेम इंटरपोलेशन आ गया, की फ्रेम वेलोसिटी आ गया। की फ्रेम वेलोसिटी में आप खुद से वेलोसिटी सेट कर सकते हो यहाँ से। ये बहुत कम यूज़ होगा पर आपको मैं, मैं बोलता हूँ पता होना ज़रूरी है। और की फ्रेम असिस्टेंट तो आप लोगों को पता ही है कि easy ease in out करके जो था, ठीक है। अभी मैंने की फ्रेम सेलेक्ट किया और ये क्या है हमारा, ये है हमारा convert selected key frame to hold. अब देखिए मान लीजिए मैं इस की फ्रेम को मैंने कन्वर्ट कर दिया होल्ड में, तो अब देखिए क्या होगा, वो रुका हुआ ही है और जैसे ही नेक्स्ट की फ्रेम आया तब वो पहुंचा। मतलब ये की फ्रेम की वैल्यू होल्ड पे रहती है, ये की फ्रेम की वैल्यू होल्ड पे रहेगी जब तक नेक्स्ट की फ्रेम नहीं आ जाता है। जैसे ही नेक्स्ट की फ्रेम आएगा और नेक्स्ट की फ्रेम के ऊपर जो आपने उसको वैल्यू दी हुई है वो वहाँ पहुँच जाता है। ये हो गया होल्डिंग, ठीक है। मैंने कंट्रोल सेट किया, ये होल्डिंग हो गई। कोई भी आपका सिलेक्टेड की फ्रेम है उसको आप लिनियर कर दो। मान लो ये मेरा, ये जो की फ्रेम था मैंने एफ नाइन करके इसको easy ease कर दिया। अब मैंने इस की फ्रेम को सिलेक्ट किया और मैंने इसको कर दिया लिनियर, तो ये वाला की फ्रेम मेरा लिनियर हो गया। लिनियर में कन्वर्ट करने का ये आपका ऑप्शन, आपको, आपको ध्यान हो तो हम लोग कंट्रोल क्लिक करके भी कर सकते थे। मान लीजिए मैंने इसको किया एफ नाइन से लिनियर और मैंने यहाँ पे मैं कंट्रोल दबा के करूँगा तो एक्चुअली मैंने बताया था ना कि की फ्रेम लगाने के लिए पेन टूल आ जाता है, तो यहाँ नहीं कर सकते, आपको बाहर जाके कंट्रोल दबा के प्रेस करोगे तो ये मेरा लिनियर में कन्वर्ट हो गया। देखिए, देख रहे हैं, पर यहाँ मैं कंट्रोल दबा के करूँगा तो एक्चुअली पेन टूल आ जाता है Graph editor के अंदर। मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था किसी भी की फ्रेम को आपको आप, अगर आपको लिनियर में कन्वर्ट करना है तो कंट्रोल प्रेस कीजिए और उस पर क्लिक कीजिए तो वो मेरा हमारा लिनियर बन जाता है। पर Graph editor के अंदर आप कंट्रोल दबाएंगे तो आपका जो कर्सर है एक्चुअली वो पेन टूल में सेलेक्ट कन्वर्ट हो जाता है और आप उससे की फ्रेम लगा सकते हो और यहाँ से डिलीट कर सकते हो। ठीक है, अभी आपने ये की फ्रेम सेलेक्ट किया और ये यहाँ पर आया हमारा easy ease, easy ease in, easy ease out, वही जो हमारे हमने लास्ट क्लास में देखे थे। तो ये था नीचे वाले का पार्ट। अभी देखिए, मान लीजिए मैं इन दोनों की फ्रेम को मैं कर देता हूँ easy ease. तो जैसे ही मैं इजी easy ease नहीं करता हूँ, चलो इसको हम लोग निकल रहे हैं तो इससे मैं करता हूँ easy ease out और इसको करता हूँ मैं easy ease in. देखिए जैसे easy ease in किया और मैंने इसका स्पीड ग्राफ सेलेक्ट किया हुआ है, स्पीड ग्राफ, तो देखिए इसकी जो स्पीड है उसको ध्यान दीजिए, ज़ीरो से स्टार्ट हो रही है, मैक्सिमम तक जा रही है और फिर वापस ज़ीरो आ जा रही है। तो और देखिए यहाँ पे की फ्रेम आपके यहाँ पे ये सब इकट्ठे हो गए हैं एक तरफ ना, तो ये हो गया एक्चुअली इसकी स्पीड। अब आप इसको मूव करोगे तो देखो पहले स्टार्टिंग में स्लो हो गया, ये नॉर्मल था, इसमें हमारा कंस्ट्रेंट था कि मैं इससे ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर सकता था, इसलिए हम लोग Graph editor के अंदर आए जिससे हम लोग और स्पीड को हम लोग मैनिपुलेट कर सकें। उसको कैसे करोगे आप, मान लो मैंने इसको सेलेक्ट किया, आप हमेशा कोशिश कीजिएगा ड्रैग करके सेलेक्ट करो किसी भी की फ्रेम को। मैंने इसको ड्रैग करके सेलेक्ट किया, वो शो करेगा पर सिलेक्टेड सिर्फ यही है। एक्चुअली ये डिपेंडेंट होते हैं एक दूसरे के, ये जो इसके जो हैंडल्स हैं ना, आप इसको मूव करूँगा तो दूसरा वाला भी मूव होगा थोड़ा सा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा। अब देखिए अगर मैं चाहता हूँ कि स्पीड कम हो, मैं इसको पूरा इधर लेके जाता हूँ, इधर लेके गया तो देखिए अब स्पीड स्लोली स्लोली और ज़्यादा इधर डेंस हो गए। देखिए की फ्रेम्स यहाँ पर और ज़्यादा डेंस हो गए हैं फ्रेम्स, तो मतलब यहाँ पे और ज़्यादा स्लो हो जाएगा और फिर फास्ट होगा और फिर धीरे धीरे यहाँ पे स्लो होगा। तो ये मेरी एनिमेशन कुछ ऐसी हो गई, ठीक है। और मैं इसको इधर कर दूंगा तो बीच में फास्ट हो जाएगा, देखिए, ठीक है, ओके। चाहो तो आप इसको ऐसे कर सकते हो कि स्टार्टिंग तो बहुत तेज़ हो फिर स्लो हो जा, हो जाए। ये बहुत कॉमन स्पीड ग्राफ के ऑप्शंस हैं। आप ऐसे करो तो ऑलमोस्ट बीच में रुक जाएगा, तो देखिए ये एक नॉर्मल सा वीडियो था। <clears throat> इसके अंदर मैंने स्पीड ग्राफ के अंदर आपको, आप लोगों को ज़्यादा कुछ नहीं बताया है। इतना, इतना मेरे ख्याल से स्टार्टिंग में आप लोगों के लिए इनफ है स्पीड ग्राफ में। पर मैं एक चीज़ आपको सजेस्ट करूँगा कि आप स्पीड ग्राफ में थोड़ा सा जाकर थोड़ा सा इसके साथ खेलो, एक दो की फ्रेम्स और लगाओ और एनिमेशंस को मूव करके देखो। इसके नेक्स्ट क्लास के अंदर मैं आप लोगों को वैल्यू ग्राफ बताऊंगा और जो स्पीड ग्राफ था उसके अंदर वैल्यू ग्राफ बताऊंगा, और वैल्यू ग्राफ में आपको कुछ चीज़ ऐसी बताऊंगा जो बहुत इंटरेस्टिंग है। आपको वैल्यू ग्राफ कब यूज़ करना चाहिए, स्पीड ग्राफ और वैल्यू ग्राफ के अंदर के बीच में एक्चुअली जो डिफरेंस है, आपको कब यूज़ करना चाहिए इनको, और, और इनका यूज़ आफ्टर इफेक्ट कैसे करता है वो मैं बताऊंगा। और एक छोटी सी हम लोग एनिमेशन बनाएंगे, आपने देखी भी होगी, नॉर्मली बाउंसिंग बॉल एनिमेशन है, वो मैं थोड़ा सा उसको आपको हिंट दूंगा, बहुत जल्दी बनाएंगे उसको हम लोग। ज़्यादा ज़्यादा डीप नहीं जाना चाह रहा हूँ इसमें क्योंकि हम लोग अभी स्टार्टिंग फेज़ में ही हैं, इसलिए अभी फ़िलहाल के लिए इतना इनफ होगा मेरे ख्याल से स्पीड ग्राफ के बारे में जानना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। <laughs> चलिए ओके, बाय बाय।